Good afternoon everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 598 पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम मेडाइवल हिस्ट्री के प्रश्नों पर, मध्यकालीन भारतीय इतिहास। एक एक राजा से रिलेटेड जो है प्रश्न बनाए जा रहे हैं ताकि किसी तरह से ही प्रश्न पूछा जाए और गलत ना हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक शासक सुल्तान सम्राट से रिलेटेड। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरुद्ध निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और आत्मसमर्पण नहीं किया? बीकानेर के राजा राय सिंह, मारवाड़ के राव चंद्रसेन, ठीक है, आमेर के राजा भारमल या मेवाड़ के महाराजा अमर सिंह। बताइए कौन था वो? वो था मारवाड़ के राव चंद्रसेन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो 1565 में मारवाड़ के शासक राव चंद्रसेन ने भद्राजून में, ठीक है, मुगल सेनाओं का सामना किया, लेकिन चारों तरफ से घिर जाने के कारण उसे शिवाना जाना पड़ा। मुगल सेना ने उसे ढूंढने के लिए बहुत प्रयास किए। देखिए राव चंद्रसेन ने 1579 में सोजत पर अधिकार कर लिया, ठीक है। अकबर ने जो है पुनः सेनाएं भेजकर उस पर आक्रमण करवाया, लेकिन वह पहाड़ी क्षेत्रों में चला गया और 1581 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई, ठीक है, मारवाड़ के राव चंद्रसेन की। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित बादशाहों में से किसको एक प्रबुद्ध निरंकुश कहा जाता है, कहा जा सकता है? किसको कहा जा सकता है इनमें से एक प्रबुद्ध निरंकुश? अकबर को। तो मुगल सम्राट अकबर का साम्राज्य जो है अफगानिस्तान, कश्मीर से लेकर गोदावरी नदी के किनारे तक विस्तृत था। वह एक धर्मनिरपेक्ष शासक था। अकबर को प्रबुद्ध निरंकुश शासक कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि उसके शासनकाल में कानून की दृष्टि में सभी समान थे। अकबर का शासनकाल जाना जाता है क्षेत्रों को जीतने के लिए, अपनी प्रशासनिक व्यवस्था के लिए, न्यायिक प्रशासन के लिए, उसकी धार्मिक कट्टरता के लिए। किसके लिए बताइए? क्षेत्रों को जीतने के लिए, प्रशासनिक व्यवस्था के लिए, न्यायिक प्रशासन के लिए नहीं जाना जाता। धार्मिक कट्टर थोड़े था अकबर। औरंगजेब था वो, ठीक है, ये औरंगजेब का डिपार्टमेंट था। तो फोर को एलिमिनेट कर दीजिए, इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री बी। तो मुगल सम्राट अकबर अपनी धार्मिक उदारता और धार्मिक सहिष्णुता के लिए प्रसिद्ध था, न कि कट्टरता के लिए। उसके द्वारा प्रतिपादित सुलह कुल की नीति और दीन इलाही इसका उदाहरण है। नंबर फोर पर आ जाइए। अकबर द्वारा दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिए जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा अकबर ने किसको दिया था? मुजफ्फर खां तुर्बती को।
तो अकबर के शासनकाल में दीवान पद मुजफ्फर खां तुर्बती, राजा टोडरमल और ख्वाजा शाह मशहूर के हाथों में रहा। दीवान शब्द जो है फारसी भाषा का है और खलीफा उमर के काल में जो है मुसलमानों ने इसे अपनाया था। ठीक है, अब देखिए इसका प्रयोग जो है खजाना विभाग के लिए किया जाता था। मुजफ्फर खां सरकारी सोपान में दीवान के पद को स्थान दिलाने में सफल रहा। दीवान जो है आर्थिक मामलों और राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी होता था। ठीक है, चलिए तो पहली बार पूछा है प्रश्न में, ठीक है, प्रथम रूपेण तो मुजफ्फर खां तुर्बती को दिया था, दिया टोडरमल को भी था, दिया जो है शाह मशहूर को भी था, लेकिन पहली बार किसको दिया था? मुजफ्फर खां तुर्बती को। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। जाब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? जाब्ती प्रणाली उपज तुगलक की नहीं थी, लोदी की नहीं थी, शेरशाह की नहीं थी, अकबर की थी। तो जाब्ती प्रणाली का प्रारंभ जो है अकबर ने किया था। यह प्रणाली भूमि सर्वेक्षण, भू राजस्व निर्धारण के लिए दस्तूर उल अमल तथा जाब्ती खसरे की तैयारी पर आधारित थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भू राजस्व प्रशासन के क्षेत्र में शेरशाह और अकबर के मध्य निम्नलिखित में से कौन सहायक कड़ी थी? कौन था? बीरबल नहीं था, टोडरमल था। तो टोडरमल भू राजस्व प्रशासनिक, भू राजस्व प्रशासन की दृष्टि से प्रसिद्ध है। अकबर के द्वारा ही आइन ए दहसाला यानी टोडरमल बंदोबस्त की शुरुआत की गई थी। इस प्रणाली को वास्तविक रूप से प्रारंभ करने का श्रेय जो है टोडरमल को ही जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। इबादत खाने का निर्माण किसने करवाया था? इबादत खाने का निर्माण करवाया था अकबर ने। ठीक है, क्या करता था इसमें अकबर? विभिन्न धर्मों के साथ वाद विवाद। तो सम्राट अकबर द्वारा धार्मिक चर्चा और विचार विमर्श करने के लिए 1575 में फतेहपुर सीकरी में, ठीक है, इबादत खाने का निर्माण कराया गया था। इबादत खाने में बादशाह की अध्यक्षता में सैयद, शेख और उलेमा धार्मिक चर्चा किया करते थे। ठीक है, अकबर ने समस्त धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए 1579 में महजरनामा जारी करवाया, जिसे उसे धर्म के मामलों में सर्वोच्च बना दिया। ठीक है, जिसने उसे धर्म के मामलों में सर्वोच्च बना दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? कौन सा है वो? कुतुब मीनार नहीं है, लोदी का मकबरा नहीं है, लाल किला नहीं है, हुमायूं का मकबरा है। ठीक है, हुमायूं टॉम्ब दिल्ली का। तो हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है, जो हुमायूं की बेगम हमीदा बानू के द्वारा बनवाया गया था। मीरक मिर्जा गियास के द्वारा जो है इसका डिज़ाइन तैयार किया गया था, ये नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और यह मकबरा जो है हुमायूं का भारतीय फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है।
और यह एक भारत का पहला उद्यान मकबरा भी है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, कौन सा स्मारक फतेहपुर सीकरी में नहीं है? फतेहपुर सीकरी में क्या नहीं है? स्वर्ण महल, पंच महल, जोधाबाई का महल, अकबरी महल। देखिए अकबरी महल नहीं है, ठीक है, अकबरी महल डी। तो अकबर ने आगरा के समीप फतेहपुर सीकरी में पंद्रह सौ अड़सठ में महल और किलों का निर्माण आरंभ किया। इसमें जोधाबाई का महल, पंच महल, स्वर्ण महल अथवा सुनहला महल, ठीक है, दीवाने आम, दीवाने खास, मरियम की कोठी, बीरबल की कोठी आदि प्रमुख है। नहीं है तो क्या? अकबरी महल। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। अकबर ने बंगाल और बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया था कब? कब मिलाया था? पंद्रह सौ नब्बे में, पंद्रह सौ पचहत्तर में, छिहत्तर में, बहत्तर में, पंद्रह सौ छिहत्तर में। तो पंद्रह सौ छिहत्तर में बंगाल और बिहार को पूर्ण रूप से मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। अकबर ने मुनीम खां को बिहार के दाऊद पर आक्रमण करने तथा बिहार को जीतने का आदेश दिया। देखिए मुनीम खां ने दाऊद को एक युद्ध में पराजित किया और पंद्रह सौ चौहत्तर में बिहार पर मुगलों का आधिपत्य हो गया और पराजित होने के बाद दाऊद जो है बंगाल भाग गया। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। सम्राट अकबर द्वारा निम्नलिखित में से किसको जरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी? जरी कलम की उपाधि अकबर ने किसको दी थी? बीरबल को नहीं दी थी, अमीर खुसरो को नहीं दी थी, या तो मोहम्मद हुसैन को दी होगी या मीर सैयद अली को। किसको दी थी? मोहम्मद हुसैन को। तो अकबर के दरबार के प्रसिद्ध ग्रंथ, ठीक है, कर्ताओं में सबसे प्रमुख कश्मीर का मोहम्मद हुसैन था, जिसे अकबर ने जरी कलम की उपाधि प्रदान की थी। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। जैन साधु जो अकबर के दरबार में कुछ वर्षों तक रहा, जिसे जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया, कौन था? जैन साधु की बात हो रही है तो अमीर खुसरो को एलिमिनेट कर दीजिए। जिनसेन भी नहीं था, हेमचंद्र भी नहीं था, हरि विजय सूरी था। तो पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने जैनाचार्य हरि विजय सूरी को जो है जैन सिद्धांतों को समझने की उद्देश्य से आमंत्रित किया था, ठीक है, समझने के उद्देश्य से आमंत्रित किया था। हरि विजय सूरी अकबर के दरबार में कुछ वर्षों तक रहा और जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया उसको। इसकी विद्वता एवं चिंतन तथा विनम्रता से प्रभावित होकर अकबर ने कुछ दिनों के लिए मांस भक्षण बंद कर दिया, ठीक है, और पशु पक्षियों के वध पर भी रोक लगा दी थी।
नंबर थर्टीन पर आ जाइए। इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा कौन था? ये तो आसान सा प्रश्न है, सोलह सौ का समय था, तो अकबर के शासनकाल था उस समय। तो इंग्लैंड की राज, इंग्लैंड की रानी, ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ का समकालीन भारतीय राजा था सम्राट अकबर। दिसंबर 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ थी और भारत में उस समय अकबर का शासन था, ठीक है, और समय था 1556 से लेकर 1605। क्वेश्चन नंबर 14 पर आ जाइए। अकबर के शासनकाल की निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न किसी भी एग्जाम के लिए, और ये अकबर के द्वारा किए गए काम, ठीक है, कालानुक्रम सजाने के लिए पूछ लेता है। तो जजिया की समाप्ति अकबर ने कब की, इबादत खाने का निर्माण कब करवाया, दीन इलाही कब, मजहर पर हस्ताक्षर कब किए? सबसे लास्ट में तो यही काम हुआ होगा इसमें, पंद्रह सौ बयासी का है, ठीक है। सबसे पहले हो जाएगा जजिया की समाप्ति, उसके बाद इबादत खाने का निर्माण, ठीक है, विभिन्न धर्मों से वाद विवाद करने के लिए, तीसरे पर मजहर पर हस्ताक्षर, चौथे पर दीन इलाही। तो सीक्वेंस में तो लगे हुए हैं, ये वन टू थ्री फोर हो जाएगा इसका आंसर। है कोई one two three four, A हो जाएगा। तो अकबर ने जजिया कर की समाप्ति जो है पंद्रह सौ चौंसठ में की और पंद्रह सौ पचहत्तर में फतेहपुर सीकरी में इबादत खाने की स्थापना की, जिसका उद्देश्य था दार्शनिक एवं धार्मिक विषयों पर वाद विवाद करना। देखिए, अकबर ने समस्त धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए 1579 में मजहरनामा की घोषणा की। यह मजहरनामा अबुल फजल के पिता शेख मुबारक ने तैयार किया था। देखिए, अकबर ने सभी धर्मों में सामंजस्य स्थापित करने के लिए पंद्रह सौ बयासी में तौहीद ए इलाही या दीन ए इलाही की स्थापना की थी। इन सबको आपको सन के साथ याद रखना है, ठीक है। ऐसा पंद्रह सौ बयासी दीन इलाही, ठीक है, फिफ्टीन सेवेंटी नाइन मजहरनामा, और जजिया की समाप्ति पंद्रह सौ चौंसठ और पंद्रह सौ पचहत्तर में इबादत खाने की स्थापना। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये हो गया, ये पंद्रह सौ अस्सी वाला दीन इलाही या तौहीद इलाही। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आज अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर को हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर राजगद्दी पर बैठाया गया था? बताइए कौन सा स्थान था वो? वो था कलानौर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। तो कलानौर में 1555 में अकबर ने हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर राजगद्दी पर बैठाया गया था, ठीक है, अकबर को। हुमायूं हो गया सलीम। तो पंद्रह प्रश्न थे ये मध्यकालीन भारतीय इतिहास के, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।